प्रवारत और वेस्ट इंडीस की टीम के बीच में पहला वन डे मुकाबला अब शुरू हो चूकाया और यहाँ वेस्ट इंडीस की टीम को रौंद कर भारतिय टीम के कप्तान शिकर धवन की टीम ने रौंग्टे खड़े कर देने वाले छखकों से ताबरतोड बल्ले बाजी करना भी शुरू कर दिया है आखिरकार क्या चल रही है मुकाबले की लाइव अपडेट किसने बना लिये हैं कितने रन क्या उतरी है मैदान पर प्लेंग 11 वो सब तो आपको बताएंगे ही लेकिन उससे पहले अगर आप भी चाहते हो कि भारते टीम पहला वंडे मैच जीते तो आप अभी इस वीडियो को जरूर लाइक कीजेगा और आप भी हमें नीचे कमेंट में बताएगा कि भारत और वेस्ट अंडीज में से कौन सी टीम पहला वंडे मैच जीतेगी अपनी कीमती राय हमें जरूर बताना तो चलिए अब आपका जादो समय ना लेते हुए जबकि मेजवान टीम की अगवाई निकोलस पूरन करेंगे हाला कि दोस्तों ये मुकाबला पोर्ट ओफ इस्पेन के क्विंस पार्क कलब इस्टेडियम में भारते समय अनुसार 7 बजे से शुरू होने जा रहा है तो वहीं दोस्तों तीन मैचों की वंडे सीरीज के लिए टीम इंडिया में युवा खिलाडियों को मौका मिल सकता है जबकि मेजवान टीम में इस्टार ओल्राउंडर जेसन होल्डर की बाप सी हुई है दरसल जेसन होल्डर को वर्क लोड के चलते बंगलादेश के खिलाफ घरेलू बंडे सीरीज से अराम दे दिया गया था लेकि वेस्ट अंडियों में टीम इंडिया 3 मैचों की बंडे सीरीज और 5 मैचों की T20 सीरीज खेलने जा रही है और आप सबी इन T20 सीरीज और वंडे सीरीज का लाइव प्रसारड सोनी स्पोर्स नेटवक्स के चैनल पर देख सकोगे और अगर आपको लाइव इस्ट्रीमिंग म इंडिया रिशप पंत और जस्परीद मुम्रा नहीं होंगे और सीनियर सलामी बल्लेबाज शिकर धवन वंडे सीरीज में टीम इंडिया की अगवाई करेंगे हाला कि दोस्तों अगर हम बात करें भारत की संभावित प्लेंग लावन टीम के बारे में जो कि आप सभी को पह रहते हुए दिखाई देने वाले हैं वहीं गेंडवाजी की बात करें तो गेंडवाजी में श्रादूर, ठाकूर, युज्वेंद्र, चहल, आप सभी को टीम का हिस्सा रहते हुए दिखाई देंगे वहीं मुहमद शिराच। और प्रसिद कृष्द को टेज गेंडवाज जब जब कप्तान बने उन्होंने अपनी भूमी का बहुती अच्छे धंग से निभाई है और ऐसे में शिकरदवन की कप्तानी में भारते टीम की जीत तो लगभकता है मानी ही जा रही है बाकी दोस्तों अब आप सभी की क्या राये है भारत और वेस्ट अंडीस के बीच खेल जा रही इस पहले वंडे मुकाबले के बारे में आपके अनुसार कौन सी टीम ये वंडे मैच जीतेगी आप अपनी गीमती राय और विचार हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करकर जरूर बताईएगा